नमस्कार, Bhiwani हलचल में आपका स्वागत है। ईवीएम मशीन को लेकर के समय समय पर सवालिया निशान लगते रहे हैं, चाहे बात पक्ष की हो चाहे विपक्ष की हो। आज इसी कड़ी में Bhiwani में ये ईवीएम मशीन के विरोध में ये बैठे हुए हैं, कुछ साथी हैं। ये भारत मुक्ति मोर्चा की तरफ से इनकी पहल की गई है। ये हम जानने का प्रयास करेंगे, क्या ईवीएम मशीन हैक हो सकती है। ये बहुत बड़ा मुद्दा है, देश का मुद्दा है और पूरी दुनिया की बात करें 33 देशों को, देशों में इसका अनुसरण किया हुआ है ईवीएम मशीन का किसी न किसी रूप में। अब भारत में इसका जो विरोध हो रहा है लगातार, चाहे पक्ष की बात हो विपक्ष की बात हो, 2009 में, वर्ष 2009 की बात करें, लाल कृष्ण आडवाणी बीजेपी के जो सीनियर नेता थे उन्होंने भी इस पर सवाल निशान लगाया था। अब बीजेपी की सरकार है, बीजेपी की तरफ से नहीं बोल रहे तो विपक्ष की तरफ से बोले जा रहे हैं, संगठनों की तरफ से। वरिष्ठ समाजसेवी हैं गणेशी लाल वर्मा जी, इनका काफ़ी लंबा तजुर्बा है, इस मसले पर जानेंगे ये कितना इस पर सर क्या कहना चाहेंगे। सबसे पहले आपसे ही हम जानकारी लेंगे, क्या ईवीएम मशीन हैक हो सकती है?
पूरा देश जानता है और पूरा विश्व जानता है इस बात को कि इंडिया के अंदर ईवीएम मशीन का जो मसौदा कार्य कर रहा है वो एक बेईमान, ठगी, धोखे और गैर इंसाफी, संविधान विरुद्ध कार्य किया जा रहा है। जब इन बातों का पूरे देश के अंदर वो जब जानकारी प्राप्त हुई तो सभी देशों ने भारत को छोड़ करके ईवीएम के इलेक्शन के ऊपर रोक लगा दी है। और यहाँ सुप्रीम कोर्ट के मानने के बावजूद भी ये सरकार अपनी हठधर्मिता के कारण, अपनी तानाशाही के कारण ईएम, ईवीएम मशीन को जबरन थोप रही है ताकि सत्ता के ऊपर हमारा कब्जा बना रहे और हम देश को लूटने में सक्षम रहें।
वर्मा, वर्मा जी, हजारों मशीनें होती है ईवीएम मशीन, एक कैसे इसको सभी को संभावना कैसे हो सकती है, सारी हैक कैसे हो सकती है, आपको लगता है कुछ?
ये सभी की सभी हैक हो रही हैं, इसके प्रमाण सरकार के पास भी हैं और दूसरे सामाजिक संगठनों के पास, अन्य पार्टियों के पास भी हैं। और ये एक सोची समझी बहुत बड़ी गहरी साजिश है इस देश के अंदर संविधान को नष्ट करने की एक कोशिश की जा रही है और उसमें जो है ईवीएम मशीन का बहुत ही प्रमुख रोल है।
हमने पाँच तारीख को ईवीएम के खिलाफ ज्ञापन दिया था और आज हमारा धरना प्रदर्शन है और 16 जनवरी को हमारा रोड शो होगा और 31 जनवरी को लाखों लोगों को लेके हम चुनाव आयोग का घेराव करने का काम करेंगे। 8 अक्टूबर 2013 को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी ये माना है कि जो ये ईवीएम मशीन से इसे स्वतंत्र चुनाव नहीं हो सकता। और आप ये देखोगे कि जितने भी विकसित देश हैं, जैसे अमेरिका है, जापान है, जिन्होंने इस ईवीएम मशीन का मतलब बनाने का काम किया था, वो भी अपने बैलेट से चुनाव करवाते हैं। और पूरे देश के अंदर आज आग लगी हुई है। अभी आपने दिल्ली में देखा होगा, वकीलों ने भी हड़ताल कर रखी है, ईवीएम के खिलाफ वो कर रहे हैं। जब पूरा देश ये चाहता है कि भी ईवीएम से ना हो के बैलेट पेपर से चुनाव हो, और अभी अभी आपने हमारे गणेशी लाल वर्मा जी से आपने खुद बताया, जिस टाइम पे कांग्रेस की सरकार होती थी उस टाइम पे लाल कृष्ण आडवाणी जी, जिन्होंने बानवे में मंडल की मंडल कमीशन की रिपोर्ट जब ओबीसी की लागू होनी थी उस टाइम कमंडल यात्रा निकाली थी, बाबरी मस्जिद उन्होंने गिराने का काम किया था, उस टाइम पे ये लोग ईवीएम का विरोध करते थे। और आज हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, जो ओबीसी प्रधानमंत्री जी हैं, जिस टाइम पे गुजरात के सीएम थे, इन्होंने भी ईवीएम का हमेशा विरोध किया था। लेकिन आज वही लोग किसी की कान पे जू ही नहीं रेंगनी। पूरे का पूरा देश ये चाहता है कि ईवीएम की बजाय बैलेट से चुनाव हो। और इन्होंने तो जो कल जो दिल्ली में इन्होंने जो जो ये वकील थे, इन्होंने मांग की थी चुनाव आयोग से भी आप हमें पचास मशीनें दो और उनको हम हैक करके दिखाएंगे, लेकिन उनको वहां जाने से पहले ही डिटेन कर लिया गया। तो ये लोकतंत्र की हत्या है। तो हमारी गुजारिश है, देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए ईवीएम को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। और हमारी ये मुहिम इकतीस तारीख तक यूं ही चलती रहेगी और इकतीस को हम चुनाव आयोग का लाखों लोगों के साथ चुनाव आयोग का घेराव करने का काम करेंगे।
जी सर, क्या कहना चाहेंगे आप, बताएं क्या मुहिम है? जैसा 31 जनवरी का अभी आप बता भी रहे थे कुछ साथी, है क्या ये? हम आउट ऑफ वे में भी जा कर के भी जानकारी लेना चाहते हैं, लोगों तक जानकारी पहुंचे, क्या वास्तव में ईवीएम मशीन हैक हो सकती है?
जी बिल्कुल हो सकती है।
ये आपके पास कितने तथ्य हैं, कितने सुप्रीम कोर्ट का भी अभी चर्चा एक साथी जो कर रहे थे, है क्या ये?
सर 2004 का जो चुनाव हुआ तो फुल प्लेस जो है ईवीएम मशीन पूरे भारत देश में सभी बूथों पे लगाई गई और 2004 के लोकसभा चुनाव को कांग्रेस पार्टी ने ईवीएम मशीन में घोटाला करके जीता। फिर 2009 का चुनाव इन्होंने ईवीएम मशीन में घोटाला करके जीता। तो इन बातों को लेकर जो आज बीजेपी की जो प्रेजेंट में जो केंद्र में सरकार है उसके डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी, जीवी नरसिंह राव, तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जो है इसको केस डाली कि 2004 और 9 का चुनाव कांग्रेस पार्टी ने ईवीएम मशीन में घोटाला करके जीता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने तथ्य मांगे, भाई आपके पास क्या तथ्य हैं, सबूत हैं, तो उन्होंने सबूत पेश किए। तो उन्हीं के आधार पे सुप्रीम कोर्ट ने 8 अक्टूबर 2013 को ये जजमेंट दिया, फैसला दिया कि ईवीएम मशीन जो है उसके द्वारा फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट चुनाव नहीं हो सकता। तो उसके साथ जो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि इसके साथ 100% अगर फ्री फेयर चुनाव करवाना हमें ट्रांसपेरेंट, तो 100% वीवीपैट की मशीन जो इसके साथ लगाई जानी चाहिए, लेकिन वो अभी तक नहीं लगी। तो फिर इन्होंने लाल कृष्ण आडवाणी की जो अभी बात चल रही थी, उन्होंने कहा कि हम पूरे देश में जो है ईवीएम के खिलाफ रथ यात्रा निकालेंगे, लोगों को बताएंगे कि 2004 और 9 का चुनाव जो कांग्रेस पार्टी ने ईवीएम मशीन में घोटाला करके जीता है। जब ऐसी बातें चली तो कांग्रेस के लोगों ने इनसे जाके मिले, आरएसएस के लोगों से मिल के आपस में इनका कंप्रोमाइज़ हुआ कि आप भी और हम भी जो मिल मिल के करेंगे। लेकिन आज प्रेजेंट में जो सरकार है पूरी तरह से तानाशाह हो चुकी है। वो जो सारा इतने तानाशाही रवैया है ईवीएम मशीन के द्वारा ही हो, हो रहा है। और पीछे अपने देखने को मिलेगा कि उत्तर प्रदेश में जो चुनाव हुआ था, पिछला जो लोकसभा चुनाव, तो वो समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी ने मिलकर लड़ा था। तब उनकी बेस वोट की बात करें तो 20-22% प्लस है दोनों पार्टियों का, अगर इकट्ठी हो जाती है तो 50% से ज़्यादा वोट उनका हो जाता है। लेकिन ईवीएम मशीन के द्वारा क्या किया गया कि दोनों पार्टियों का वोट ही नहीं आया, वो 5-10 सीटों पर उनको समेट दिया गया। तो ये जितना भी जो सरकार,
आपका कहना है पक्ष विपक्ष मिला हुआ है।
हाँ बिल्कुल जी, कांग्रेस और बीजेपी दोनों एक ही हैं। कांग्रेस जाती है बीजेपी आती है, बीजेपी जाती है कांग्रेस आती है। मिलजुल के इस देश को जो है ना बेवकूफ़ बनाने का काम कर रहे हैं। और ईवीएम मशीन जब तक इस देश में नहीं हटेगी, हर वर्ग का जो है कर्मचारी मजदूर
आप पक्ष विपक्ष के अगेंस्ट में हो, आप विरोध में हो, कह, कहने का मतलब यही है।
जी जी,
लेकिन ये एक पुरानी कहावत है, जितनी जिसकी संख्या भारी, अपनी संख्या तो मात्र ना कुछ है ही नहीं। कम से कम एकजुटता दिखाएं, हम पक्ष के साथ ना चलें, विपक्ष के साथ ना चलें, समाज के साथ तो चलें। पचास आदमी हमारे साथ नहीं है।
ये 50 आदमी नहीं है सर, ये कई हज़ारों की संख्या में आदमी है। क्योंकि आज जो है धरना प्रदर्शन है, तो आंदोलन जो होता है उसका एक तरीका होता है, उसकी रणनीति होती है, एक दांव पेच होता है। तो धरना प्रदर्शन है इस संख्या में। अगला हमारा 16 जनवरी को जो रैली प्रदर्शन होगा उसमें हम और जो है हज़ारों की संख्या में होंगे। और जब
आप काफ़ी बारीकी से अभी बता रहे थे, का हम सुन भी रहे थे, क्या है ये?
सभी को वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी फतेह। मैं राष्ट्रीय सिख मोर्चा से प्रदेश अध्यक्ष हूँ हरियाणा से। आज का जो हमारा चरणबंद जो हमारा फिलहाल में आंदोलन चल रहा है, आज उसका दूसरा दिन है। ये है ईवीएम के विरोध में, क्योंकि 31 तारीख को, 31 जनवरी को हमारा चुनाव आयोग के ऊपर धरना प्रदर्शन रहेगा। अभी आपने देखा भी होगा कि 5 राज्यों में अभी चुनाव हुए हैं, बहुत ही उसमें जहाँ जहाँ भी जो लोकल पार्टियां थी उनको सबको ख़त्म किया जा रहा है। जैसे हरियाणा के अंदर भी हमारी जो पार्टियां थी, लोकल पार्टियां थी, उनको ख़त्म कर दिया गया। अब जेजेपी बीजेपी का गठबंधन है, बीजे-, जेजेपी को ख़त्म कर दिया गया।
लोकल पार्टी हरियाणा की बात करें, कौन सी पार्टी खत्म होगी?
हरियाणा इनेलो पार्टी ख़त्म होगी।
नहीं, कहाँ हुई है? इनेलो तो अभी स्टैंड कर रही है, तो हम, हम इनेलो के पक्ष में है क्या?
क्या बात कर रहे हैं, स्टैंड का मतलब कितना होता है? एक सीट पे स्टैंड हो रहा है। मेरी बात सुनिए, ब-, हरियाणा के अंदर 22 जिले हैं, 90 सीटें हैं।
अगर आप देखा जाए देखा जाए उसके अंदर तो इनेलो पार्टी का एक ही सीट आ रहा है।
हम ईवीएम की बात करें, पार्टीबाजी की, तो कौन कहाँ खत्म हो रहा है, वो राजनीतिक स्टंट होता है सारा। ईवीएम मशीन को लेकर के आपके पास कितनी बारीकी से जानकारी है और कितना हम स्टैंड कर पाते हैं इस डिमांड को लेकर के, मांग को लेकर के, देश में क्या है कि कितनी संभावना है? आप अभी जो आंकड़े जो बता रहे थे वो हम दर्शकों को दिखाना बत, बत, बताना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, है क्या ये?
आठ अक्टूबर 2023 का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, सबसे पहले तो मीडिया ने, सरकार ने जो सत्ता में थी उन्होंने छुपाया। दूसरा, ईवीएम में जो मशीनें लगाई गई थी दस लाख छः सौ कुछ थी, उनके अंदर छः लाख मशीनें तो ख़राब थी, जो आरटीआई के थ्रू आप खुद भी निकालें और जनता को भी दिखाएं। आरटीआई के थ्रू उससे पता लगा कि दस लाख में से छः लाख ईवीएम तो ख़राब थी। सत्ता पक्ष ने जो किया उसमें भी उन्होंने घपलाबाजी की और अभी दोबारा से जितनी भी पार्टियां हैं, यानी कि जितने भी चुनाव होंगे उसमें भी सरपंच के चुनाव हुए थे हरियाणा के अंदर, उनमें भी वीवीपैट नहीं थी, ये भी आपको पता होगा। रही बात अभी हमारे पक्ष की विपक्ष की, तो हमारे पे हर एक एविडेंस है, एविडेंस के आधार पे हम लोग बोलते हैं। जी,
ईवीएम को लेकर के अब अगला जो आप बड़ा कदम जो उठाने जा रहे हैं चुनाव आयोग का, वो कितने तारीख का है? वो
इकतीस जनवरी 2024 के अंदर पूरे देश से लोग इकट्ठा होंगे।
पूरे देश से लोग इकट्ठा होंगे,
कम से कम भी हमारा एक लाख है लोगों का टारगेट था, मगर अभी जो सेंटर से खबरें आ रही है तो ग्यारह से पंद्रह लाख लोग हो सकते हैं।
अब आज का Bhiwani का जो है, आज आज का प्रदर्शन है, ये धरना है ये,
नहीं, चार चरणों में हमारा धरना प्रदर्शन हमारा जो है चार चरणों में चल रहा है। पहला हमारा था आज, ये दूसरा है, फिर उसके बाद में सोलह जनवरी चौदह जनवरी को है और रैली प्रदर्शन रहेगा। इकतीस जनवरी 2024 के अंदर धरना प्रदर्शन जो हमारा रहेगा वो चुनाव आयोग पर रहेगा। जी।
हम बताओ पहले
मेरा नाम सतीश मेहरा, जिला संयोजक बहुजन क्रांति मोर्चा Bhiwani.
क्या है
ईवीएम का मुद्दा सर ये है, क्योंकि ईवीएम तो हम लोग तो पार्टी में नहीं हैं, अभी राजनीति में नहीं हैं, लेकिन राजनीति में रहने वाले जो लोग हैं वही इस चीज़ को लेकर आए थे। जब कांग्रेस पूर्ण बहुमत से आई 2004 और 2009 में, तो लाल कृष्ण आडवाणी जी और सुब्रमण्यम स्वामी जी ही के गए थे कोर्ट में और उनके ही केस के ऊपर डिसीजन दिया था सुप्रीम कोर्ट ने कि ईवीएम मशीन के द्वारा फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट चुनाव नहीं हो सकता। तो जब ईवीएम मशीन से फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट चुनाव नहीं हो सकता तो फिर उसके बाद वीवीपैट जो मशीन लगाने के लिए दी गई थी, तो उस ईवीएम मशीन और वीवीपैट में जो हमारी पर्चियां हम जिसे वोट देते हैं वो पर्ची जो जब गिरती है तो उसकी गिर, जो पर्चियाँ गिरती पर्चियों की और ईवीएम मशीन के अंदर जो संख्या काउंट है उनकी, उनका आपस में मिलान होना चाहिए, गिनती होनी, जब जाकर, तब जाकर इनका जो घोटाला है वो पकड़ में आएगा। और जो लोग कहते हैं कि ईवीएम मशीन के खिलाफ कोई कोर्ट केस आज लग नहीं हुआ है, उसका एक बड़ा कारण ये रहा है कि फ्रंट लाइन का जो मीडिया है उसने इसकी खबरें कहीं नहीं दिखाई, क्योंकि हमारे जो लोग हैं वो अखबार और टीवी को ही सब कुछ मानते हैं, वहाँ पर हमारी कोई खबर नहीं जनाई। और ऐसे खबरों, ऐसे लोगों के लिए ये जो आप दिखाइए, ये जो मेरे पास जो है ये सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है आठ अक्टूबर 2013 का, ये फैसला हमारे पास है, आठ पेज का ये फैसला है। जिस इंसान को ये लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला नहीं दिया इस बारे में, वो हमसे ये फैसला ले सकते हैं।